क्या आप 5 स्टार रेटिंग में hot and cold AC ढूंढ रहे हैं? तो समझ लीजिए आपकी तलाश खत्म हुई, क्योंकि डाइकिन ने 2024 में 5 स्टार रेटिंग का hot and cold AC launch कर दिया है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Daikin 1.5 ton 5 star hot and cold inverter AC 2024 model के बारे में तो बताऊंगा ही, साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि इनका ये 5 स्टार वाला एसी 3 स्टार वाले hot and cold मॉडल से कैसे अलग है और कैसे बेहतर है, क्योंकि डाइकिन का ये 5 star hot and cold AC एक नई टेक्नोलॉजी के साथ आया है। तो आप वीडियो में बने रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं इस नए एसी के बारे में सारी डिटेल आपको देने वाला हूं। तो चलिए अब जानते हैं डाइकिन के latest 5 star hot and cold AC के बारे में। यहां पर कोई भी फीचर बताने से पहले आपको एक चीज क्लियर कर देना चाहता हूं कि अगर आपको 5 स्टार रेटिंग में hot and cold AC लेना है तो सिर्फ 1.5 टन कैपेसिटी में ही अवेलेबल है, जिसका आईसीआर वैल्यू 5.2 है। जबकि डाइकिन के 3 star hot and cold ACs में आपको 1 टन, 1.5 टन और 1.8 टन तीन कैपेसिटी के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो चलिए अब बताता हूं मैं सारे features के बारे में। सबसे पहले हम इंडोर यूनिट से ही स्टार्ट कर लेते हैं। इंडोर यूनिट से पहले आपको दिखाता हूं इसका रिमोट कंट्रोल। तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, पावर चिल का बटन मिल जाता है, मोड का बटन मिल जाता है। इस मोड के बटन से ही आप हीट और कूल मोड में शिफ्ट कर सकते हैं। इकोनो का बटन है, फैन स्पीड के लिए बटन है, टेम्परेचर अप डाउन के लिए बटन है, यानी कि सारे के सारे बटन आपको रिमोट कंट्रोल के ऊपर मिल जाते हैं। और सेल्फ क्लीनिंग के लिए यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं ड्यू क्लीन का बटन भी मिल जाता है। और इस रिमोट में एक खास बात है और वो ये कि इसमें आपको बैकलाइट मिल जाती है ऑरेंज कलर की। अगर आपको रात में रिमोट यूज करना हो तो ये चीज काफी ज्यादा कन्वीनियंट हो जाती है। जैसा कि आप देख रहे हो, इंडोर यूनिट आपको व्हाइट कलर में मिलेगा और वे करेगा 11 केजी। इसकी विड्थ की अगर बात करें तो यहां पर 35 टू 36 इंचेस विड्थ है इंडोर यूनिट की। कॉपर का कॉइल इसके अंदर लगा के दिया है कंपनी ने। पीएम 2.5 फिल्टर्स आपको मिलने वाले हैं, ड्यूल फ्लैप्स के साथ आता है ये मॉडल भी। और यहां पर आपको 3D और कोआंडा एयर फ्लो का भी सपोर्ट मिल जाता है। इंडोर यूनिट के ऊपर आपको एक ऑन ऑफ का बटन मिलता है, साथ में मिलता है ट्रिपल डिस्प्ले का फीचर, जिसमें room temperature, desired temperature, error codes और मोस्ट इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन का परसेंटेज भी दिखाया जाता है। इंडोर यूनिट के बाद अब बात करते हैं आउटडोर यूनिट की। तो आउटडोर यूनिट का लुक और डिजाइन भी आपको बिल्कुल सिमिलर मिलने वाला है, लेकिन जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि 5 star hot and cold AC में डाइकिन ने एक नई टेक्नोलॉजी का यूज किया है, तो वो राज इसी के अंदर छुपा है। तो सबसे पहले आपको वजन बताऊं तो 33 केजी का आउटडोर यूनिट मिलेगा आपको, कॉपर का कंडेंसर कॉइल मिलेगा with anti corrosive coating. Compressor की यहां पर बात करना बहुत जरूरी है क्योंकि एक अलग कंप्रेसर कंपनी ने इस मॉडल के अंदर लगाकर दिया है। हम सब जानते हैं डाइकिन वाले अपने inverter ACs के अंदर स्विंग कंप्रेसर का यूज करते हैं, लेकिन डाइकिन ने अपने five star hot and cold AC में स्विंग टेक्नोलॉजी के साथ साथ ट्विन रोटरी कंप्रेसर का यूज किया है। तो यहां पर परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो जाएगी और जो ऑपरेशंस हैं वो भी पहले से ज्यादा नॉइसलेस हो जाएंगे, यानी कि साइलेंट ऑपरेशन सब रहने वाले हैं। और नॉइस को कम करने के लिए बहुत अच्छी क्वालिटी का अकोस्टिक जैकेट डाइकिन वाले देते ही हैं। यहां पर एक और चेंज है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इनका जो थ्री स्टार रेटिंग का हॉट एंड कोल्ड मॉडल है वो माइनस दस डिग्री से चौवन डिग्री सेल्सियस तक वर्किंग में रहता है, लेकिन जो इनका फाइव स्टार वाला हॉट एंड कोल्ड AC है वो और ज्यादा सर्दी में भी वर्किंग रहता है। उसकी वर्किंग रेंज है, एम्बिएंट वर्किंग रेंज बता रहा हूं मैं, माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस से चौवन डिग्री सेल्सियस। तो आप किसी भी ठंडे से ठंडे इलाके में भी अगर रहते हैं तो डाइकिन का five star hot and cold AC वहां पर आपको बहुत बेहतरीन तरीके से हीटिंग देता रहेगा। दोस्तों, काफी लोग ऐसा सोच रहे थे कि 2024 में डाइकिन वाले अपने एसीज के अंदर मैनुअल कन्वर्टेबल फीचर लेके आएंगे, यानी कि रिमोट के ऊपर आपको एक डेडिकेटेड बटन मिलेगा जिससे इसकी कूलिंग या हीटिंग को एडजस्ट किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, यहां पर मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि डाइकिन के इस latest five star hot and cold AC में भी आपको ऑटो कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी ही मिलती है, यानी कि आपको मैनुअल कन्वर्टेबल फीचर नहीं मिलता है बाकी ब्रांड्स की तरह। और यहां पर आपको सिर्फ एसी ऑन करना होता है, डिजायर्ड टेम्परेचर सेट करना होता है, कंप्रेसर जो है वो अपने आप अपनी स्पीड्स को एडजस्ट करता है रूम में डिजायर्ड टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए by sensing your room temperature और एम्बिएंट टेम्परेचर। तो यहां पर ये चीज किसी के लिए अच्छी हो सकती है, किसी के लिए कमी हो सकती है ये, लेकिन है तो मैंने आपको क्लियर की है। यहां पर वारंटी की अगर बात करें तो वारंटी आपको सेम मिलने वाली है जैसे बाकी inverter ACs के ऊपर डाइकिन वाले देते हैं। पांच साल की वारंटी पीसीबी के ऊपर और दस साल की वारंटी कंप्रेसर के ऊपर। उसके बाद जो features हैं वो भी बिल्कुल सिमिलर रहने वाले हैं जो बाकी एसीज में आपको मिलते हैं इनके, जैसे कि इनसाइड स्टेबलाइजर। आपको मैं बता दूं और कई वीडियोस में बता चुका हूं कि डाइकिन के एसी में इनबिल्ट स्टेबलाइजर आता है और उसकी वोल्टेज वर्किंग रेंज रहती है 130 वोल्ट से 285 वोल्ट के बीच में। और यहां पर आपको सेल्फ डायग्नोसिस का भी सपोर्ट मिल जाता है, इकोनो मोड मिल जाता है, पावर चिल ऑपरेशंस मिल जाते हैं, ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी मिल जाती है। यानी कि वो सारे features जो इनके फाइव स्टार inverter ACs में आपको मिलते हैं वो सारे के सारे फीचर आपको इनके five star hot and cold AC में भी मिलेंगे। तो ये तो बात हुई features वगैरह की। अब हम बात करते हैं कूलिंग कैपेसिटी और हीटिंग कैपेसिटी और एनर्जी कंजम्पशन की। इस मॉडल की कूलिंग कैपेसिटी और हीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो सबसे पहले हम कूलिंग वाले की बात करते हैं। कूलिंग कैपेसिटी मॉडल की रहने वाली है 5000 वाट, जो एक्सपेंड कर सकती है 5750 50 वॉट तक, और 5000 वॉट के हिसाब से एक्चुअल टनेज बनता है 1.42 टन, जो कि थ्री स्टार रेटिंग में भी सेम है और 5 स्टार रेटिंग में भी बिल्कुल सेम है। फर्क कहां है? फर्क है हीटिंग में, और ये फर्क मैंने अभी आपको तब भी बताया था जब कंप्रेसर की बात कर रहा था मैं, क्योंकि इसकी एम्बिएंट वर्किंग है माइनस पंद्रह डिग्री, तो यहां पर हीटिंग कैपेसिटी इसकी थ्री स्टार वाले मॉडल से ज्यादा है। थ्री स्टार वाले मॉडल में हीटिंग कैपेसिटी भी आपको 5000 वॉट की ही मिलती है, लेकिन five star hot and cold AC में हीटिंग कैपेसिटी आपको मिलेगी 5500 वॉट की, जो भी एक्सपेंड कर सकती है 6600 वॉट तक। और 5500 वॉट के हिसाब से एक्चुअल टनेज बनता है हीटिंग का 1.56 टन। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आप बहुत ज्यादा ठंडे इलाके में रहते हैं तो आपके लिए ये एसी बहुत बेहतरीन रहने वाला है। उसके बाद बात करते हैं इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन की, क्योंकि ये एक 5 स्टार रेटिंग का एसी है तो हमें ये भी तो पता होना चाहिए कि बिजली कितनी खाएगा। तो यहां पर दोस्तों as per BEE star label ये जो एसी है इसका आईसीआर वैल्यू है 5.2 और एनुअल एनर्जी कंजम्पशन या एनुअल इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन इसका रहने वाला है 744 यूनिट्स के अप्रॉक्स। यानी कि ये जो मैं आपको बता रहा हूं यूनिट कंजम्पशन, ये लेबल के ऊपर मेंशन है। आप सब जानते हो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन इससे कहीं ज्यादा करते हैं एसी, लेकिन जो लेबल पर लिखा है उसके हिसाब से मैं यहां पर आपको बता रहा हूं। अब इसके अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस दोस्तों इसका स्लाइटली हाई रहने वाला है। यहां पर ये मॉडल लगभग लगभग आपको पचपन हजार रुपए के आसपास कॉस्ट करेगा। एक चीज इसमें अच्छी है, 3 मीटर का कॉपर पाइप आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाएगा, तो आपको अलग से पैसे लगाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। डाइकिन के 5 star hot and cold AC की तारीफ तो आपने बहुत सुन ली, लेकिन अब कुछ कॉन्स भी सुन लीजिए, क्योंकि कॉन्स सुनने के बाद ही आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको डाइकिन का एसी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो यहां पर दोस्तों सबसे पहला जो कॉन है वो मैं आपको बताना चाहूंगा वाईफाई को लेकर। आप सब जानते हैं जितने भी पॉपुलर ब्रांड्स हैं अब वो लगभग अपने सारे हाई एंड मॉडल्स में वाईफाई कनेक्टिविटी का फीचर देते हैं, लेकिन डाइकिन वालों ने ऐसा नहीं किया। अब ये 5 स्टार रेटिंग में, मतलब इनका प्रीमियम मॉडल ही है, हॉट एंड कोल्ड टेक्नोलॉजी में 5 स्टार रेटिंग में लाए हैं, लेकिन यहाँ पर वाईफाई मिसिंग है। तो यहाँ पर ये मैं एक कॉन मान सकता हूं। उसके बाद दूसरा कॉन है cooling कैपेसिटी को लेकर। Hot and cold five star rating में इतना महंगा मॉडल, लेकिन cooling कैपेसिटी है 3 स्टार मॉडल जितनी ही, 5000 वॉट की, जबकि ये क्लेम करते हैं ट्रू cooling कैपेसिटी में, जो इनके inverter AC आते हैं 5 स्टार रेटिंग के, उसमें ये क्लेम करते हैं ट्रू कैपेसिटी, लेकिन वो क्लेम यहां पर पूरा होता हुआ नहीं नजर आता है। उसके बाद बात करते हैं कन्वर्टेबल फीचर की। जैसा मैंने आपको वीडियो में बताया कि ये ऑटो कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करते हैं, तो इस चीज को भी काफी लोग कौन मानते हैं, क्योंकि यहां पर आप मैनुअल टनेज को एडजस्ट नहीं कर सकते अपने हिसाब से। तो ये कुछ कॉन्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं, जो मुझे फील हुए।
बाकी आपको कोई कॉन अगर फील होता है डाइकिन एसीज में तो आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और ये एसी अगर आप खरीदना चाहते हो तो इसका बाय लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप इसकी बाकी की डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं। वैसे तो मैंने सारी बता ही दी है, बट स्टिल करंट प्राइस आप वहां पर चेक कर सकते हैं कि ये कितने पर कॉस्ट कर रहा है। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करते जाइएगा। और क्या आप डाइकिन यूजर हैं तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस क्या है डाइकिन एसी के साथ। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू दोस्तों।